हेलो बच्चों, आज हम पढ़ेंगे पत्र लेखन। पत्र जो है हमारी जो है कक्षा छठी से शुरू हो जाते हैं और छोटी कक्षाओं में भी छोटे छोटे पत्र लिखना बच्चों को सिखाते हैं कम शब्दों में। आ, लेकिन छठी, सातवीं, आठवीं, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं इन कक्षाओं में पत्र लेखन पूरी तरीके से आपको आना ज़रूरी है। तो कई बच्चों ने मेरी वीडियो पे कमेंट करके भी मुझे कहा कि मैम पत्र लेखन के बारे में बताएं, तो आज मैं आपके लिए वीडियो लेकर आई हूँ पत्र लेखन। मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, ताकि और बच्चे भी पत्र लेखन के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकें। आज मैं आपको इस वीडियो में पत्र लेखन क्या होता है, पत्र लिखते समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, पत्र के अंग, पत्र के प्रारूप और पत्र कितने प्रकार के होते हैं और कैसा लिखा जाना चाहिए, ये मैं आपको बताऊंगी। तो सबसे पहले देखिए पत्र लेखन क्या होता है। पत्र लेखन विचारों के आदान प्रदान का सशक्त माध्यम है। इसी के माध्यम से लोग अपने मन की बात दूर रहने वाले व्यक्ति तक पहुंचाते हैं और पत्र लेखन एक कला होती है। पत्र लिखते समय किन किन बातों को हमें ध्यान में रखना चाहिए। पत्र की भाषा सरल, स्पष्ट और सरस होनी चाहिए। कभी भी ऐसी भाषा ना लिखें जो दूसरे को, जो पढ़ रहा है उसको समझ में ही ना आए कि आपने क्या लिखा है। शब्दों का स्पष्टीकरण के साथ लिखा होना बहुत ज़रूरी है। पत्र भेजने वाले का नाम, पता, दिनांक आदि भी स्पष्ट उल्लेख होना चाहिए। परीक्षा भवन में पत्र लिखते समय आपके नाम के स्थान पर क ख ग लिखना चाहिए। मैं ये हमेशा बच्चों को बताती हूँ कि यदि परीक्षा भवन में पत्र लिखने के लिए आता है तो उसमें आप अपना नाम नहीं लिखेंगे। क्या लिखेंगे आप? क ख ग। और यदि उस प्रश्न पत्र में आपको कोई नाम दिया हुआ है तब आप वो नाम लिखेंगे, अपना नाम नहीं लिखना होता है। पत्र प्राप्तकर्ता की आयु, संबंध, योग्यता आदि को ध्यान में रखते हुए भाषा का प्रयोग करना चाहिए कि आप छोटे को पत्र लिख रहे हो, बड़े को लिख रहे हो, किसी अधिकारी को पत्र लिख रहे हैं, तो आप उस तरह से उस उस बात का ध्यान में रखते हुए आप उस भाषा का चयन करना चाहिए। पत्र के अंत में लिखने वाले और प्राप्त करने वालों के संबंध के अनुरूप ही शब्दावली का प्रयोग अवश्य करना चाहिए। तो ये थी पत्र लिखते समय ध्यान रखने योग्य बातें। अब पत्र के अंग देखिए कौन कौन से होते हैं। भेजने वाले का स्थान, दिनांक और पता। पहले ये दाई ओर लिखा जाता था, आजकल ये बाई ओर लिखने का प्रचलन हो गया है। संबंध एवं अभिवादन, जिसे पत्र लिखा जा रहा है उसकी आयु, योग्यता, संबंध आदि के अनुरूप शब्द होने चाहिए। विषय वस्तु, पत्र के अंत में पत्र लेखक पाने वाले से अपने संबंध के अनुरूप शब्दावली का प्रयोग करता है तथा उसके नीचे हस्ताक्षर भी करता है। और अंत में हमें क्या करते हैं, हम समापन करते हैं। ये जो पत्र लिखते समय ध्यान रखने योग्य वाली जो बातें हैं, इसको मैं एक चार्ट के थ्रू, एक तालिका के थ्रू आपको समझा रही हूँ। तो देखो मैंने ये तालिका बनाई है, इसको आप ध्यान से देखना। जैसे जिसे पत्र लिखा गया हो, संबोधन क्या करेंगे, अभिवादन क्या होगा और समापन क्या होगा। यदि पत्र लिखने वाला आपसे बड़ा है तो संबोधन में क्या शब्दों का आप प्रयोग करेंगे? आदरणीय, पूजनीय, माननीय, मान्यवर। अभिवादन में क्या करेंगे? सादर प्रणाम या चरण स्पर्श। और समापन में क्या करेंगे? आपका पुत्र, आपका आज्ञाकारी, आपका अनुज या कृपांक्षी। अगर आप छोटे को पत्र लिख रहे हो तो क्या आएगा? प्रिय चिरंजीवी आयुष्मान, शुभाशीष प्रसन्न रहो, शुभाशीष, शुभ आशीर्वाद, तुम्हारा हितैषी, शुभेच्छु, शुभ चिंतक। और अगर अपने साथ वालों को पत्र लिख रहे हैं तो क्या लिखा जाएगा संबोधन में? प्रिय बंधु, प्रिय मित्र, प्रिय सखी, प्रिय भाई या बहन। और अभिवादन में मधुर स्मृति, सप्रेम नमस्कार। और समापन में अभिन्न हृदय, तुम्हारा मित्र, तुम्हारा साथी। अब देखो, अगर हम पत्र औपचारिक लिख रहे हैं तो हम क्या लिखेंगे? जिसे पत्र लिखा हो, किसी अधिकारी, संपादक या प्रधानाचार्य आदि को यदि हम पत्र लिख रहे हैं तो संबोधन में क्या आएगा? मान्यवर, श्रीमान, महोदय, माननीय। अभिवादन में मान्यवर या महोदय। और समापन में प्रार्थी, निवेदक, विनीत या भवदीय। तो इन शब्दों का आप ध्यान ज़रूर रखें। इन शब्दों का जिस हिसाब से आपको पत्र लिखना है उस हिसाब से आप शब्दों का प्रयोग करें। अब पत्र के प्रकार देखिए। पत्र दो प्रकार के होते हैं, औपचारिक पत्र और अनौपचारिक पत्र, जिसे हम इंग्लिश में भी कहते हैं फॉर्मल लेटर और इनफॉर्मल लेटर। औपचारिक पत्र क्या होते हैं? औपचारिक पत्र ऐसे लोगों को लिखे जाते हैं जिनसे लिखने वाले का कोई व्यक्तिगत संबंध नहीं होता, ना ही उनसे कोई पारिवारिक संबंध होता है। औपचारिक पत्र को हम तीन भागों में बांटते हैं, जैसे मतलब तीन प्रकार से कह सकते हैं, जैसे प्रार्थना पत्र हो गया, कार्यालय पत्र हो गया, व्यवसायिक पत्र हो गया। अवकाश या शिकायत या सुधार या आवेदन के लिए लिखा गया पत्र प्रार्थना पत्र होता है। किसी सरकारी अधिकारी अथवा विभाग में कोई पत्र लिखा जाता है तो वो कार्यालय पत्र होता है। दुकानदार, प्रशासक, व्यापारी, कंपनी आदि को लिखे गए पत्र को व्यावसायिक पत्र कहते हैं। अब देखिए बच्चों, औपचारिक पत्र लिखते समय किन किन बातों का हमें ध्यान रखना चाहिए। औपचारिक पत्र नियमों में बंधे हुए होते हैं। इस प्रकार के पत्रों में भाषा का प्रयोग ध्यानपूर्वक किया जाना चाहिए, अनावश्यक बातों का प्रयोग नहीं किया जाना चाहिए। पत्र का आरंभ और अंत प्रभावशाली होना चाहिए। पत्र की भाषा सरल, लेख स्पष्ट व सुंदर होना चाहिए। यदि आप कक्षा अथवा परीक्षा भवन में पत्र लिख रहे हो तो आपको क्या करना चाहिए? परीक्षा भवन यानी अपने पते के स्थान पर क ख ग और अपने नाम के स्थान पर भी क ख ग लिखना चाहिए। ये मैंने पहले ही बताया था कि अगर परीक्षा भवन में पत्र लिख रहे हैं तो आप अपना नाम नहीं लिखेंगे। पत्र पृष्ठ के बाईं ओर से हाशिए, हाशिए मतलब जो पर मार्जिन लाइन होती है, के साथ मिलाकर लिखना चाहिए। हाशिए मतलब मार्जिन लाइन ऊपर नीचे, जो साइड की और ऊपर की जो लाइन होती है उससे मिलाकर लिखना चाहिए, मतलब एक लाइन में होना चाहिए। पत्र को एक पृष्ठ में ही लिखना का प्रयास करना चाहिए। प्रधानाचार्य को पत्र लिखते समय प्रेषक के स्थान पर अपना नाम, कक्षा व दिनांक लिखनी चाहिए। यदि आप फीस माफ़ी के लिए या विद्यालय से संबंधित कोई भी पत्र अगर आप प्रधानाचार्य को लिख रहे हैं तो आप उसमें अपना नाम, अपनी कक्षा, अपना जो है रोल नंबर और दिनांक ये ज़रूर लिखेंगे।
औपचारिक पत्र के प्रारूप देखिए, जैसे सेवा में लिखकर पत्र प्रापक का पदनाम तथा पता लिखकर पत्र की शुरुआत करें। दूसरे नंबर पे हमें विषय ज़रूर लिखना चाहिए। विषय से विषय में ऐसी वाक्यों का लिखो जो मतलब पत्र का संकेत करे कि हमने पत्र में क्या लिखा है। तीसरा हमारा होना चाहिए संबोधन, जिसमें हम महोदय, महोदया, माननीय मतलब शिष्टापूर्ण शब्दों का प्रयोग करना चाहिए। चौथे नंबर पे हमारा होता है विषय वस्तु। इसमें दो अनुच्छेद हमें हमें लिखना चाहिए। पहला अनुच्छेद में जैसे सविनय निवेदन यह है कि से वाक्यांश शुरू करें, अपनी समस्या के बारे में लिखें। और दूसरे अनुच्छेद में आपसे विनम्र निवेदन है कि लिखकर आप मतलब उनसे उम्मीद करें कि आप जो आप कह रहे हो उसको वो सुने ध्यान से और समझें और उस समस्या का निवारण करें। तो ये आपको दो अनुच्छेद के रूप में विषय वस्तु लिखनी चाहिए। पाँचवें नंबर पे आपका आता है हस्ताक्षर व नाम। आपको धन्यवाद के साथ या अगर किसी चीज़ के लिए क्षमा मांग रहे हैं तो क्षमा के साथ ऐसे शब्दों का इस्तेमाल करके अंत में भवदीय या भवदिया प्रार्थी लिखकर हस्ताक्षर करें और नीचे अपना नाम ज़रूर लिखें। छठे नंबर पे प्रेषक का पता, मतलब जहाँ जो जहाँ आप रह रहे हैं वहाँ शहर का नाम, आपके गली का नाम, आपका मकान नंबर, पिन कोड होना चाहिए। और सातवें नंबर पे आपका क्या है, दिनांक होनी चाहिए। तो ये आपका प्रारूप होता है। तो इस तरह से बच्चों ये औपचारिक पत्र आपके जो है समाप्त हो गए। अब हम पढ़ते हैं अनौपचारिक पत्र यानी इनफॉर्मल लेटर। इस वर्ग में व्यक्ति या पारिवारिक पत्र आते हैं। इस प्रकार के पत्र हम माता पिता, भाई बहन, दादी दादा, अपने मित्र सहेली को, चाचा चाची को, इस तरह के जो हमारे सगे संबंधी होते हैं उनको हम ये पत्र लिखते हैं। ये पत्र जो हैं देखो कितने प्रकार के होते हैं, जैसे बधाई पत्र, शुभकामना पत्र, निमंत्रण पत्र, किसी विशेष अवसर पर लिखे गए पत्र, सांत्वना पत्र, किसी प्रकार की जानकारी देने के लिए, कोई सलाह आदि देने के लिए। अब औपचारिक पत्र जो है लिखते समय हमें किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। औपचारिक पत्र की भाषा भी सरल और स्पष्ट होनी चाहिए। पत्र लेखक तथा प्रापक की आयु, योग्यता, पद आदि का ध्यान रखना चाहिए। पत्र में लिखी गई बातें संक्षिप्त होनी चाहिए। पत्र का आरंभ और अंत प्रभावशाली होना चाहिए। भाषा और वर्तनी शुद्ध तथा लेख स्वच्छ होना चाहिए। पत्र प्रेषक व प्रापक वाले का पता साफ व स्पष्ट होना चाहिए। कक्षा परीक्षा भवन में पत्र लिखते समय क्या लिखना चाहिए हमें, काखा का लिखना चाहिए। और अपना पता और दिनांक लिखने के बाद एक पंक्ति छोड़कर आगे लिखना चाहिए। तो ये हमारे पास क्या थे, प्रमुख बातें थी जो औपचारिक पत्र लिखते हुए हमें ध्यान रखनी चाहिए। अब इसका प्रारूप देखिए अनौपचारिक पत्र का। सबसे पहले ऊपर क्या आता है, पता आता है। तो आप बाई और प्रेषक यानी पत्र भेजने वाला जो है उसका नाम व पता लिखेंगे। दूसरे नंबर पे आप दिनांक लिखेंगे। तीसरे नंबर पे आप विषय लिखेंगे। विषय मतलब अनौपचारिक पत्रों में जो है विषय बहुत ज़रूरी होता है, लेकिन अनौपचारिक पत्रों में विषय नहीं लिखना होता, तो आप विषय नहीं लिखेंगे। कुछ बच्चे गलती कर देते हैं।
तो हम क्या करेंगे, संबोधन से शुरू करेंगे। तो जिस व्यक्ति को पत्र लिखा जा रहा है, आप क्या करेंगे, उसके साथ जो भी आपका संबंध है उसके अनुसार आप शब्दों का प्रयोग करेंगे। बड़ों के लिए पूजनीय, पूज्य, आदरणीय, है ना, इन शब्दों का प्रयोग करेंगे। छोटों के लिए अगर पत्र लिख रहे हैं, प्रिय, प्रियवर, स्नेही आदि का हम प्रयोग करेंगे। उसके बाद अभिवादन, जिसको पत्र लिखा जा रहा है उसके साथ संबंध के अनुसार, जैसे कि सादर प्रणाम, चरण स्पर्श, नमस्ते, नमस्कार, मधुर प्यार आदि, इन शब्दों का आप प्रयोग करेंगे। फिर आप मुख्य विषय, मुख्य विषय भी जो है ना, इसमें हम क्या करते हैं, तीन अनुच्छेद में लिखते हैं। जैसे मैंने औपचारिक में बताया था दो अनुच्छेद में लिखते हैं, इसमें मुख्य विषय यानी जो भी बात आपको करनी है तीन अनुच्छेद में लिखेंगे। तो पहले अनुच्छेद की शुरुआत कैसे करेंगे हम, जैसे हम, मैं यहाँ कुशल हूँ, आशा करता हूँ या करती हूँ कि आप भी वहाँ कुशल होंगे। दूसरे अनुच्छेद में जिस कारण पत्र लिखा गया है उसके बाद का आप उल्लेख करेंगे। और तीसरे अनुच्छेद में आप समाप्ति के से पहले कुछ वाक्य अपने परिवार व संबंधियों की कुशलता के लिए लिखेंगे, जैसे कि मेरी तरफ से बड़ों को प्रणाम, छोटों को आशीर्वाद व प्यार आदि, इस तरह के शब्दों को आप इस्तेमाल करेंगे। अंत में सातवां क्या होता है आपका, समाप्ति। तो अंत में प्रेषक का संबंध, जैसे आपका पुत्र, आपकी पुत्री, आपकी भतीजी, या आपकी छोटी बहन या आपकी बड़ी बहन, इस तरह से करके आप इनका समापन करेंगे। तो ये बच्चों देखो, ये पत्र लिखने का आपका तरीका है जो मैंने आपको बताया है। तो मुझे लगता है कि आपको इस वीडियो से काफ़ी मदद मिलेगी पत्र लिखने में। आप मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब मेरे चैनल को ज़रूर करें। धन्यवाद।